हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे chawal ke aate ke fare। तो आइए शुरू करते हैं बनाना। हम स्टफिंग बनाना तैयार करेंगे। चने की दाल को मैंने चार घंटा पहले ही भिगो दी थी पानी में। दाल में थोड़े से मसाला मिलाएंगे। एक छोटी चम्मच अदरक का पेस्ट, दो हरी मिर्च, आप चाहें तो लहसुन भी डाल सकते हैं, एक चौथाई चम्मच हींग, स्वाद अनुसार नमक, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटी चम्मच जीरा, भीगा हुआ चने की दाल। अब हम इसे पीस लेंगे। दाल पिस चुका है। इसमें चॉप किया हुआ धनिया पत्ता अच्छे से मिला लेंगे। चावल के आटे में एक छोटी चम्मच नमक डालेंगे, दो छोटी चम्मच घी डालेंगे। इसे हम गर्म पानी से डो बना लेंगे। स्टीमर में दो या तीन कप पानी डाल लेंगे। छन्नी में चारों तरफ घी मिला लेंगे। घी लगाने से छन्नी में फरा चिपकता नहीं है। अब हम स्टीमर के ऊपर छन्नी को रख कर के गैस को ऑन करेंगे। इसे हम गोल बेल लेंगे या हमने एक कटोरी ले लिया है, इससे हम काट लेंगे। आप ग्लास से भी काट सकते हैं। इसको हम हाथ में रखेंगे, थोड़ी सी स्टफिंग इसके ऊपर रखेंगे और इसे इस तरह से मोड़ देंगे। में उबाल आ गया है। अब इन्हें पकने के लिए अरेंज करेंगे। इसे दस मिनट तक मीडियम फ्लेम पे ढक कर के पका लेंगे। दस मिनट हो चुका है। अब मैं इसे चेक करूंगी कि फरा हुआ है कि नहीं। फरा बिल्कुल अच्छे से बन चुका है।
फरे को फ्राई करने के लिए दो या तीन पीसेस में इसे काट लेंगे। दो चम्मच घी, गर्म घी में डालेंगे एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच सरसों के दाने। अच्छे से जीरा और सरसों के दाने चटक चुके हैं। अब इसमें कटे हुए फरे मिलाएँगे और इसे दो मिनट के लिए भून लेंगे। जब तक फरे फ्राई हो रहे हैं, तब तक हम चटनी बना लेंगे। चटनी बनाने के लिए हम एक कप फ्रेश धनिया का पत्ता अच्छे से धो लिया है। एक हरी मिर्च डालेंगे। आप अपने हिसाब से ज़्यादा या कम डाल सकते हैं हरी मिर्च। एक चौथाई चम्मच फ्रेश अदरक का पेस्ट डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा नींबू का रस मिलाएँगे। नींबू के रस मिलाने से स्वाद और बढ़ जाता है। यह सब जार में डाल देंगे। अब ग्राइंड करेंगे। यह फ्राई फरा तैयार हो गया है। चावल के आटे से बने हुए फरा सर्व करने के लिए तैयार है। आप इन्हें बनाएँ, खाएँ और अपना अनुभव मुझे शेयर कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।